So hello everyone, welcome back to the channel. और बताओ क्या चल रहा है तुम सबके जीवन में। तो यार आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं best material for JEE advance, वो भी कौन से सब्जेक्ट की, तुम सबका फेवरेट सब्जेक्ट मैथमेटिक्स। अरे भैया यार मैथमेटिक्स फेवरेट नहीं है, सवाल ही नहीं बनते, कितना टफ सब्जेक्ट है, नंबर ही नहीं आते। अरे चिंता मत करो, आज की वीडियो में अपन मटेरियल के ऊपर अच्छे से बात करेंगे, तुम्हारे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। अब Intro में जैसे तुम्हें दिख ही रहा होगा, ये मैं हूँ at the rate CLR MDH, और यहाँ जो इंसान खड़ा है उसका मेरे हिसाब से मुझे इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत है नहीं। तो बस यहीं से अपन वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले कुछ मैं तुम्हें इंपॉर्टेंट points बताना चाहूँगा जो कि तुम्हारे स्क्रीन पर दिख रहे होंगे कि maths is all about practice, जितने क्वेश्चंस करो उतना बढ़िया। हाँ यार, मैथ्स तुम्हारी ऐसे ही डेवलप होगी। अब जैसे केमिस्ट्री सब्जेक्ट है, उसमें तुम जितनी ज़्यादा थ्योरी पढ़ोगे, रिवीजन करोगे, उससे तुम्हारी केमिस्ट्री अच्छी हो जाएगी। तो कोई मुझसे पूछे कि भाई मुझे मैथ्स अच्छी करनी है, अच्छे नंबर लाने हैं मैथ्स में, तो मैं उससे यही सजेशन दूंगा कि जितने क्वेश्चन हो सके उतने क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। पहला पॉइंट शायद क्लियर है। दूसरा पॉइंट ये आता है, जो मटेरियल तुम्हारे टीचर ने सजेस्ट किया है उसकी तुम्हें टॉप प्रायोरिटी रखनी है। वो तुम्हें बात माननी है सिर्फ अपने टीचर की, तुम्हें और दूसरे टीचर की बात नहीं माननी है, कोई भैया दीदी की बात नहीं माननी है, तुम्हें बात माननी है अपने टीचर की। क्लियर है? और इन एडिशनल तुम मेरे से पूछना चाह रहे हो कि मैंने कौन सी बुक्स वगैरह करी थी या कौन सी बुक्स मैं तुम्हें रिकमेंड करूंगा, जो मैंने भी अपने टीचर से ही सुनी हुई है, तो वही मैं आज की इस वीडियो में तुम्हें बताने वाला हूँ। उससे पहले अपन जान लेते हैं सीक्वेंस। सीक्वेंस मतलब अपन किस ऑर्डर में काम करना है। जैसे सबसे पहले अपन ने क्लास नोट्स करे, फिर अपन ने डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम डीपीपीज लगाई, फिर मॉड्यूल या फिर एडवांस building books करी। अब ये एडवांस building books क्या है ये आगे तुम देखोगे। या फिर ये क्या साइन आ गया, ये तो इक्विलिब्रियम का साइन है, मतलब पीवाईक्यूज। ये दोनों चीज़ तुम साथ साथ भी कर सकते हो। जैसे मान ले डीपीपी खत्म हुई तुम मेंस के पीवाईक्यूज लगा रहे हो, साथ साथ तुम मॉड्यूल भी सोल्व करते जा रहे हो या फिर अपनी बुक लगाए जा रहे हो, ठीक। और यहाँ क्या लिख रखा है मैंने, एच डब्ल्यू, क्योंकि यार जैसे तुम्हें पता ही है तुम्हें होमवर्क मिलता होगा मॉड्यूल या फिर पीवाईक्यूज के तुम्हें डेली होमवर्क मिलते होंगे, तो वो तुम होमवर्क के थ्रू भी कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद आती है advance application book. Advance application book क्या है उसके बारे में भी हम देखेंगे। यहाँ देखो क्या लिख रखा है कोने में, do advance practice sessions as given. अब जैसे पीडब्ल्यू में एडवांस प्रैक्टिस सेशंस मिलते हैं, अगर तुम्हें अभी मिलने स्टार्ट नहीं हुए तो जल्द मिलने लग जाएंगे, और जब मिलने लगेंगे तब तुम्हें मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि तीन-तीन घंटे के, ढाई-ढाई घंटे के सेशंस होंगे जिसमें बढ़िया टॉप लेवल प्रॉब्लम्स होंगी। तो वो जैसे जैसे तुम्हें मिलती जाए तुम अपने एडवांस प्रैक्टिस सेशंस भी क्लियर करते रहना, ठीक। अब आ जाओ, हाँ, एक सवाल आता है, from which teacher are you studying. मैं तुम लोगों से सवाल पूछ रहा हूँ, कमेंट में आंसर करना इसका, कमेंट करना कि तुम लोग कौन से टीचर से पढ़ रहे हो, ठीक है। मैथ-, मैथमेटिक्स में तुम Sachin सर से पढ़ रहे हो या फिर तुम तरुण सर से पढ़ रहे हो या फिर और कोई आशीष सर से पढ़ रहे हो या फिर और कोई तुम्हारी कोचिंग के टीचर है, तुम जरूर बताना कि तुम किससे पढ़ रहे हो। अब जैसे मैंने पढ़ा था Sachin सर से अर्जुना में और लक्ष्य में, और तरुण सर से पढ़ा था मैंने वरुण बैच में, तो दोनों ही बढ़िया टीचर है, उसकी अपन को कोई कंपैरिजन कंपैरिजन करना है नहीं, ठीक। मेरे ख्याल से Sachin सर से बच्चे पढ़ रहे होंगे लक्ष्य में, तरुण सर से बच्चे पढ़ रहे होंगे अर्जुना में, ऐसा ही हो रहा होगा, है ना। चलो आगे बात करते हैं। अब आ गई एडवांस बिल्डिंग बुक्स। यहाँ पे देखो, ये तुम्हें दिख रहा होगा एक Cengage का set. Yes, advance building books का मतलब यह है कि जिसमें बेसिक टू एडवांस तक के सवाल है, मतलब बिल्डिंग बुक्स है जिसमें तुम्हें मतलब लेवल ग्रेजुअली इंक्रीज होगा, तुम्हारी थॉट प्रोसेस बिल्ड करवाएंगे। उसके लिए तुम देखो Cengage ले सकते हो, ठीक। अब बात करते हैं how to do, Cengage कैसे करनी है। तो देखो उसमें दो मेन चीज़ें हैं, बैक एक्सरसाइजेस और इलस्ट्रेशन। इलस्ट्रेशंस यू कर सकते हो, जैसे साथ साथ कर सकते हो क्लास के कि डेली डेली हुआ, आज मेरा, अ, मॉडुलस इनइक्वालिटी टॉपिक कंप्लीट हुआ बैच में, तो मैंने इलस्ट्रेशंस लगा लिए Cengage में से, तो सारे मैंने इलस्ट्रेशंस कर लिए, ठीक। या फिर यू कर सकते हो, मान लो मेरा चैप्टर खत्म हो गया, मेरा चैप्टर ट्रिग्नोमेट्री खत्म हो गया, तो मैंने ट्रिग्नोमेट्री की चैप्टर एंड पे बैक एक्सरसाइजेज लगा ली। इन दोनों में से एक चीज़ ही करनी है और एक चीज़ ही हो पाएगी, या तो इलस्ट्रेशंस कर लो साथ साथ या फिर चैप्टर एंड में बैक एक्सरसाइज कर लो। मैं रिकमेंड करूंगा, मैं लिख देता हूं यहाँ पे, मैं रिकमेंड करूंगा कि तुम बैक एक्सरसाइजेस कर लो, ठीक है, बैक एक्सरसाइजेस कर लेना, समझ गए। अब बात करते हैं, अब, अब एक सवाल आएगा यार कि Cengage करनी चाहिए या फिर कोई कोचिंग का मॉड्यूल करना चाहिए, इसमें बताओ। तो देखो मैं रिकमेंड यही करूंगा कि तुम्हें कोचिंग मॉड्यूल करना चाहिए, ठीक। क्यों? अब देखो तुम्हें पता ही है मैथमेटिक्स एक वास्ट सब्जेक्ट है, क्वेश्चन के नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अब देखो Cengage में एक वो दिक्कत यूँ है कि इसमें मतलब सेम टाइप के सवाल भी काफ़ी देखने को मिल जाएंगे। मेन तो यही है कि तुम ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, मतलब एक particular set of quantity question करो जो कि क्वालिटी क्वेश्चंस हो, मतलब सारे मतलब अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन हो। तो इसलिए तुम्हें कोचिंग मॉड्यूल करना चाहिए। उसमें मतलब सवाल ही होंगे, हर वैरायटी टाइप के सवाल होंगे और ऐसे फिक्स नंबर पे। अब जैसे Cengage में ये हो जाएंगे, जैसे कई मान लो, अ, किसी पर्टिकुलर टॉपिक के सेम टाइप के सवाल चार पांच तुम्हें मिल जाएंगे, तो रेपिटेटिव सा हो जाएगा। उससे बढ़िया तुम क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन करो, इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा तुम्हें कोचिंग मॉड्यूल करना चाहिए।
Coaching module जिस भी कोचिंग में हो तुम, पी डब्ल्यू में, एल एन, अन अकेडमी, सरल, जिसमें भी हो, कोचिंग मॉड्यूल बेस्ट है। ओके, अब, अब यहाँ पे तुम्हें चीज़ दिख रही होगी, ये है मेरे मास्टर जी की किताब। हाँ जी, लॉन्च हो चुकी है। यहाँ तुम्हें स्क्रीन पे दिख रही होगी कैलकुलस कोर, Sachin सर की बुक है ये, ठीक है, देख लो, एक मशहूर ऑथर के साथ अपनी फोटो है, अच्छी बात है। हाँ, कैलकुलस के लिए तुम देखो Sachin सर की बुक कर सकते हो, I will recommend, क्योंकि मैं उन्हीं से पढ़ा हूँ। और यहाँ मेरे को ये दो चीज़ें दिख गई, इसको देख के मेरे को मज़ा आ गया। Sachin sir special S cube और C T Q, critical thinking question, जो बच्चे Sachin सर से पढ़ते होंगे उन्हें पता होगा। जैसे तरुण सर के ब्रेन टीजर्स होते हैं ना, उसी टाइप के एस क्यूब और सी टी क्यूब। तो ये जो बढ़िया बढ़िया सवाल होते थे जो सर लेक्चर में करवाते थे, उन्हीं का कंपाइलेशन कर दिया कैलकुलस कोर में। तो मैं रिकमेंड करूंगा कैलकुलस के लिए तुम कैलकुलस कोर बुक ले सकते हो, और बाकी चीज़ों के लिए तुम मॉड्यूल कर लो। मतलब मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा, कोई मेरे से पूछे कि क्या करना चाहिए तो मैं तो यही कहूँगा मॉड्यूल कर लो और कैलकुलस के लिए कैलकुलस कोर कर लो, ख़त्म, फाइनल। और इसमें तुम देखोगे तो इस बुक में जिन बच्चों के पास है तो तुम स्टार्टिंग में मेरा टेस्टिमोनियल भी इसमें देख सकते हो, ठीक है। हाँ, अब बात करते हैं एडवांस application book. देखो इतना मटेरियल कर लिया ना, जहां तक मैंने अभी तक बताया है तो उतना भी मोर देन सफिशिएंट है, तुम इतना ही कंप्लीट नहीं कर पाओगे। अगर मान लो तुमने इतना कर लिया तो उसके बाद आती है एडवांस application book, जिसमें एडवांस लेवल के ही सवाल होंगे। उसमें तुम कर सकते हो ब्लैक बुक, जैसा कि तुम एक्सपेक्ट कर ही रहे होगे, तुम ब्लैक बुक कर सकते हो। ब्लैक बुक बढ़िया किताब है। अब मैंने मेजरली उठाई थी ये एडवांस के बाद, तो उसमें से मैंने एक चैप्टर ही कर पाया था क्वाड्रेटिक, उसमें मेरे को सात दिन लग गए, तो मैंने छोड़ा यार रहने दो। तो ये देखो मतलब रिकमेंडेड नहीं है, मतलब कि तुमने ऊपर वाली चीज़ें अच्छे से कर ली ना। देखो पी वाई क्यूज इतने ज़्यादा है, मॉड्यूल में इतने क्वेश्चन होंगे, तुम्हारे एडवांस प्रैक्टिस सेशंस मिलेंगे, तुम्हारे टेस्ट होंगे, वहाँ के क्वेश्चन हो गए, तो मतलब यहाँ तक पहुँच गए तो बहुत ही अच्छी बात है। लिख देता हूँ मैं यहाँ तक, अगर तुम नहीं भी करोगे तो चल जाए, क्योंकि मैंने देखो एक चैप्टर ही करा था, पहुंच गए तो अच्छी बात है। तो मैंने कौन सा मटेरियल करा था, तो मैंने बेसिकली मैं मॉड्यूल इतना कर नहीं पाया था क्योंकि मेरी इलेवेंथ की मैथ्स वैसे ही बर्बाद थी, तो ट्वेल्थ में मेरे को वो भी कवर करनी थी। तो मेरा मेन फोकस था, मेरा मेन फोकस किस चीज़ पे था, मेरा था एक तो मेरी, अब जैसे तुम्हें दिखाता हूँ उसी सीक्वेंस में दिखाता हूँ।
मैंने क्या क्या करा था, मैंने क्लास नोट्स अच्छे से करे, डीपीपी अच्छे से करी, पीवाईक्यूज अच्छे से करे और एडवांस प्रैक्टिस सेशंस ये अच्छे से कर लिए। तो मेरी मैथ्स तो इसी से थोड़ी बढ़िया हो गई थी। तो तुम स्टार्टिंग से ये सारी चीज़ें करते जाओगे तो तुम्हारा काम बढ़िया हो ही जाएगा। मतलब क्लास नोट्स हो गए, DPP, module, PYQ, advance practice session, इतना इनफ है। और एंड में तुम्हें शीट्स भी मिलती हैं, तो इतना कर लिया तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। अब जैसा कि तुम्हें पता ही है, मैंने बेस्ट फिजिक्स बुक्स के लिए भी वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में मैंने तुम सबसे पूछा था कि तुम्हें फिजिक्स में कोई दिक्कतें तो नहीं आ रही है। अगर दिक्कतें आ रही हैं तो कमेंट करो कि अपना नाम, मेरा नाम अभिनव है, मुझे फिजिक्स में ये दिक्कत आ रही है, तो हम उसके ऊपर तुम्हारी प्रॉब्लम्स को सोल्व करते हुए एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे। तो देखो, इन सभी बच्चों ने कमेंट करा था कि हेलो भैया, मेरा नाम वेदांत, शिवम, मोहित, तन्मय, हर्ष है और मेरे को फिजिक्स में ये दिक्कत आ रही है। उसके लिए अपन ने देखो फिजिक्स में वीडियो बना दी थी, best strategy to do physics questions, एक दिन पहले, ठीक है। ऐसे ही मैं तुमसे एक सवाल पूछ रहा हूं, एक सवाल क्या कि तुम्हें कमेंट करना है तुम्हारा नाम प्लस में तुम्हारी मैथ कैसे जा रही है। मैथ देखो काफ़ी बच्चों का वीक सब्जेक्ट रहता है, मेरा भी था, इसलिए तुम्हें कमेंट करना है योर नेम। योर नेम वो एनीमे वाली मूवी नहीं, योर नेम मतलब मेरा नाम मान लो क्या है, इन्हीं में से कोई नाम उठा लेते हैं अपन। मान लो मेरा नाम हार्दिक है तो मैं लिखूंगा हेलो भैया मेरा नाम हार्दिक है और मुझे मैथ्स में दिक्कत आ रही है, मेरे से अच्छे वाले सवाल हो नहीं पा रहे, तो आप कोई सॉल्यूशन बताओ। या फिर अच्छी जा रही है तो भी बताना कि भैया मैथ्स तो बढ़िया जा रही है। जैसे फिजिक्स वाली वीडियो में कई बच्चों ने कमेंट करा था भैया फिजिक्स में दिक्कतें नहीं है, मैथ्स में दिक्कत है, ठीक। तो उसका मैं क्या सॉल्यूशन करूंगा, मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा मैथ्स के ऊपर तुम्हारी प्रॉब्लम्स को सोल्व करते हुए, जैसे मैंने फिजिक्स के लिए बनाई थी। ये फिजिक्स वाली वीडियो तुम्हें देखनी है तो तुम आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो अगर तुम्हारी फिजिक्स में दिक्कत आ रही है तो। प्लस में तुम्हें शाउट आउट्स मिलेंगे, बस शाउट आउट ऐसे कोई वो नहीं है, लेकिन बस तुम्हें भी नाम देखने में, मैंने कम, कम्युनिटी पोस्ट डाली थी तो बच्चों को अच्छा लगा था कि हाँ यार हमारा नाम आया, तो कुछ नहीं, बस कमेंट जरूर कर देना, मुझे भी पता लगे क्या दिक्कतें आ रही हैं, तभी तो अपन उन्हें सोल्व कर पाएंगे, ठीक। और हाँ, अगर तुमने फिजिक्स की बेस्ट बुक्स जाननी है कि कौन सी बुक्स तुम फॉलो कर सकते हो तो तुम ये वाली वीडियो देख सकते हो। बाकी यही है कि मिलते आईआईटी में, तब तक के लिए ओके बाय।